पिछले लेक्चर तक हमने हाईवे जियोमेट्रिक का जो वेरियस एलिमेंट था उसके अंदर क्रॉस सेक्शन एलिमेंट के अंदर हम डिस्कस कर रहे थे width of the carriageway and roadway. आज हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर के अंदर कर्ब एंड median. एक ही पिक्चर के अंदर ये आ जाएगा कर्ब एंड median. क्या है ये चीज़, ये समझने से पहले एक पिक्चर हम ड्रॉ कर लेते हैं, आप भी मेरे साथ ड्रॉ करिए, उसके बाद डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। अब देखिए इस फिगर के अंदर ये जो दो पोर्शन है, ये दो पोर्शन के पोर्शन को कहते हैं कर्ब। ठीक है, कर्ब का काम यही है कि कैरेजवे के ऊपर अगर कैरेजवे से थोड़ा सा ऊपर अगर कोई सेंट्रल आइलैंड यानी कि median, median का बहुत सारे नाम से हम बोल सकते हैं, central island, median, traffic separator, बहुत कुछ हो सकता है। ठीक है, इसका नाम। और यहाँ पर ये एक फुटपाथ, रेज्ड फुटपाथ, मतलब कैरेजवे से थोड़ा सा ऊपर। ठीक है, अगर ऐसा कोई कैरेजवे को आप एक डीप इंक से भी मार्क कर सकते हैं हम, ताकि आपको पता चले कि कौन सा कैरेजवे है। ये एक कैरेजवे है, इसके बाद यहाँ पर भी एक कैरेजवे है, हमने डिसकंटिन्यू कर दिया वहाँ पर। थोड़ा सा अब समझाने के लिए यहाँ पर भी हम बोल्ड कर देते हैं, ये कैरेजवे को कंटिन्यू कर रहा है। ठीक है, ये भी कैरेजवे है। तो इसको सपोर्ट देने के लिए ये जो जगह है median का, इसको सपोर्ट देने के लिए भी कर्ब का यूज़ होता है, और यहाँ पर फुटपाथ को सपोर्ट देने के लिए भी कर्ब का यूज़ होता है। और median और ट्रैफिक सेपरेटर क्या है, सिर्फ और सिर्फ दोनों लाइन को डिवाइड करने के लिए। ये एक लेन है, ये एक लेन है, यहाँ पर भी एक कैरेजवे है, इस दोनों लेन को डिवाइड करने के लिए median, median को यूज़ किया जाता है, ताकि अगर सिंगल कैरेजवे के अंदर अगर दो लेन होगा, मतलब टू लेन कैरेजवे अगर होगा, तो कोई भी ड्राइवर एक लेन से दूसरे लेन में आसानी से जा सकते हैं, पर उसमें एक्सीडेंट का प्रॉब्लम थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है। इसी वजह से हमने median को यूज़ किया ताकि कोई भी ड्राइवर इजीली एक लेन से दूसरे लेन पर शिफ्ट नहीं किया कर पाएंगे। और एक इसका एक बेनिफिट है वो कि लाइट रिफ्लेक्टिंग, अगर इस लेन से कोई भी व्हीकल जा रहा है तो उसका लाइट का जो रिफ्लेक्शन है दूसरे लेन पर कोई इशू नहीं करेगा। इसी वजह से आर्टिफिशियल लाइट के अंदर ड्राइवर को बहुत मदद मिलता है, एक्सीडेंट की प्रॉब्लम थोड़ा घट जाता है, ठीक है। अब जो भी हमने बोला वो एक और, और एक बात, कर्ब को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से डिवाइड किया जाता है। इसका रेज कितना होगा इन इनके ऊपर, कितने सेंटीमीटर ये रेज करेगा pavement के ऊपर, इसके ऊपर डिपेंड करके कर्ब को जनरली तीन टाइप में डिवाइड किया जाता है, ठीक है। जितना भी हमने बताया वो उसको शॉर्ट में लिखने की कोशिश करूंगा। सो कर्ब जनरली तीन टाइप का है। एक तो है टेन सेंटीमीटर जो कि है low mountable kerb, ten centimetre height जिसे हम कहते हैं लो माउंटेबल, और एक है फिफ्टीन सेंटीमीटर इन हाइट जिसे कहते हैं सेमी बैरियर, और एक है ट्वेंटी सेंटीमीटर जिसे कहते हैं बैरियर टाइप। ये तीन प्रकार की कर्ब होते हैं। और कर्ब का काम क्या है इन शॉर्ट में बताए तो to support to support raised footpath and median. ये हमने कर्ब के बारे में बता दिया आपको। और median का क्या है स्टिपुलेटेड प्रोविजन, देखिए median का कुछ प्रोविजन आईआरसी ने प्रोवाइड किया, ठीक है। median का विड्थ कितना होगा, मिनिमम विड्थ कितना होगा, आईआरसी रिकमेंड किया कि इसका जो डिजायरेबल विड्थ है वो है पाँच मीटर, डिजायरेबल विड्थ पाँच मीटर, ठीक है। और इसे रिड्यूस भी कर जा सकता है, may reduce to three metre, but absolute minimum होगा वन पॉइंट टू मीटर, इससे कम नहीं हो सकता, ठीक है। तो जितना भी पढ़ा हमने एक बार Revision कर लेते हैं। क्या पढ़ा हमने इस लेक्चर के अंदर कि कर्ब एंड median, कर्ब एक ऐसी चीज़ है जो कैरेजवे से रेड फुटपाथ और median को सपोर्ट देने के लिए जो एक मैकेनिज्म यूज़ किया जाता है उसे हम कर्ब कहते हैं। जो एक कंस्ट्रक्शन, सॉरी मैकेनिज्म ये ठीक अच्छा नहीं होगा, हम इसे एक स्ट्रक्चर कह सकते हैं, छोटा सा स्ट्रक्चर, कंक्रीट का स्ट्रक्चर कह सकते हैं, उसे कहते हैं कर्ब। ये median एंड फुटपाथ को सपोर्ट देगा, यही है कर्ब। और median क्या है? median है अगर दोनों लेन को डिवाइड करना होगा तो मिडिल में, दोनों लेन के बीच में एक, एक प्लेस खाली रखा जाता है, जिसके अंदर आप जनरली पेड़ वगैरह लगाए जाते हैं, कभी कभार गार्डनिंग भी होते हैं, ठीक है, उस जगह को हम median कहते हैं। ये एक्चुअली एक ट्रैफिक सेपरेटर है, इस लेन के ट्रैफिक को इस लेन के ट्रैफिक से अलग कर देते हैं, ठीक है, कोई किसी लेन का ट्रैफिक इजीली मैन्यूवर नहीं कर पाएगा, ठीक है, ये है median. कर्ब तीन प्रकार के होते हैं, एक टेन सेंटीमीटर जिसका हाइट उसके कहते हैं लो माउंटेबल, फिफ्टीन सेंटीमीटर हाइट जिसे कहते हैं semi barrier, and twenty centimetre height barrier type, okay. और इन शॉर्ट बताए तो टू सपोर्ट, सॉरी ये रेज्ड होगा, raised, to support raised footpath and median, okay, to support raised footpath and median. And median का भी एक स्टिपुलेटेड प्रोविजन है आईआरसी के द्वारा, वो डिजायरेबल विड्थ होगा median का फाइव मीटर, इसको रिड्यूस किया जा सकता है थ्री मीटर तक, और एब्सोल्यूट मिनिमम मतलब इससे कम नहीं हो सकता। ये जनरली ब्रिज में प्रोवाइड किया जाता है क्योंकि वहाँ पर कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बहुत ज़्यादा होते हैं ब्रिज को, इसी वजह से एब्सोल्यूट median वन पॉइंट टू मीटर, इससे कम कभी भी नहीं होगा। आशा करते हैं आपको kerb and median के बारे में जानकारी मिला। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।